ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको पुत्रदा एकादशी की कथा सुना रहा हूँ। यह सबसे बड़ी एकादशी है। जो व्यक्ति 11 बार, 21 बार, 31 बार पुत्रदा एकादशी की कथा श्रवण करते हैं, व्रत रखते हैं, उनकी पुत्र धन की मनोकामना अवश्य ही पूरी होती है। धर्मराज युधिष्ठिर ने पूछा कि हे भगवान, आपने सफला एकादशी का महत्व विधिवत बताकर बड़ी कृपा की। अब कृपा करके पौष शुक्ल एकादशी का क्या नाम है, उसकी विधि क्या है और कौन से देवता का पूजन किया जाता है, मुझसे कहिए। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे राजन, इस एकादशी का नाम पुत्रदा एकादशी है। इसमें भी भगवान नारायण की पूजा की जाती है। इस चर और अचर संसार में पुत्रदा एकादशी के समान कोई व्रत नहीं है। इसके बराबर कोई भी पुण्य नहीं है। इसके पुण्य से मनुष्य तपस्वी, विद्वान, लक्ष्मीवान और पुत्रवान होता है। भद्रावती नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज्य करता था। उसके कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम सभ्या था। वह निपुत्री होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी। पुत्रीन राजा के पिता रो रो का पिंड लेते थे और सोचा करते थे कि उसके बाद हमको कौन पिंड देगा। राजा के पुत्र न होने के कारण बंधु बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य तथा मंत्री, इन सब में से किसी चीज से संतुष्टि नहीं थी। वह सदैव यही विचार करता था, मेरे मरने के बाद मुझको कौन पिंड देगा। बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण कैसे चलेगा। जिस घर में पुत्र ना हो उसमें सदैव अंधेरा रहता है। इसलिए मुझे पुत्र की उत्पत्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। जिस मनुष्य ने पुत्र का मुख देखा वह धन्य है। उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है, अर्थात उसके दोनों लोक सुधर जाते हैं। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र धन प्राप्ति होती है। राजा इसी प्रकार रात दिन चिंता में लगा रहता था। एक समय राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का विचार किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा नहीं किया। एक दिन राजा ऐसा ही विचार करता हुआ अपने घोड़े पर चढ़कर वन को चल दिया। पक्षी व वृक्षों को देखने लगा। उसने देखा कि वन में मृग, व्याघ्र, सूगर, सिंह, बंदर, सर्प आदि सब भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चे और हथनियों के बीच में घूम रहे हैं। इस वन में कहीं गीदड़ अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं, कहीं उल्लू ध्वनि कर रहे हैं। वन के दृश्यों को देखकर राजा को सोच विचार में लग गया। इसी प्रकार उसको दोपहर हो गई। वह विचार करने लगा, मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को भोजन देकर संतुष्ट किया, फिर भी यह दुख मुझे कैसे प्राप्त हुआ। प्यास के मारे अत्यंत दुखी राजा पानी की तलाश में इधर उधर फिरने लगा। थोड़ी दूर पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में कमल खिल रहे थे तथा सारस, हंस, मगरमच्छ आदि विहार कर रहे थे। सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम थे। उस समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे।
राजा शुभ शगुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को दंडवत करके उनके सामने बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा कि हे राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन्न हैं। तुम इस जगह पर कैसे आए हो, सो कहो। इस पर राजा ने उनसे पूछा कि हे मुनीश्वरों, आप कौन हैं और किस लिए आए हैं, सो कहो। मुनि बोले, राजन, आज पुत्र की इच्छा रखने वाले को उत्तम संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी का व्रत है। हम लोग विश्वदेव हैं और इस सरोवर पर स्नान करने के लिए आए हैं। इस पर राजा बोला कि मुनीश्वर, मेरे भी कोई पुत्र नहीं है। यदि आप मुझ पर प्रसन्न हो तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोले, हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप इसका व्रत करो। इसके करने से भगवान की कृपा से तुम्हें अवश्य ही पुत्र संतान का सुख प्राप्त होगा। मुनि के वचनों के सुनकर राजा ने उस दिन एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को उसने पारण किया और मुनि को प्रणाम करके अपने महल को वापस चलाया। अंत में रानी ने गर्भ को धारण किया और नौ माह के पश्चात उसके एक उत्तम पुत्र रत्न पैदा हुआ। वह राजकुमार बड़ा होकर अत्यंत वीर, धनवान, यशी और प्रजा का पालक हुआ। भगवान श्री कृष्ण बोले, हे राजन, पुत्र प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। जो व्यक्ति सच्चे मन से पुत्रदा एकादशी का व्रत करते हैं और भगवान शिव और केशव की पूजा करते हैं, उनके सभी मनोरथ पूरे हो जाते हैं। इस दिन शिव जी का अभिषेक करें और धतूरा शिवलिंग पर अर्पण करें। गौ माता की पूजा करें। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके वहां पर जल चढ़ाना चाहिए और परिक्रमा करनी चाहिए। भगवान केशव को तुलसी पत्र अर्पण करें। तुलसी के सामने दीपक जला के परिक्रमा करनी चाहिए। जो व्यक्ति सच्चे मन से इस प्रकार से पूजन करते हैं, उनके जीवन में आ रहे सारे दुख और परेशानियां दूर हो जाती हैं। सभी को पुत्रदा एकादशी का व्रत अवश्य करना चाहिए। कथा को जरूर सुने और जितनी बार सुन सकें उतना अच्छा है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः।